पत्रकारिता, न्यूज़, जर्नलिस्ट या ये कहें कि न्यूज़ चैनल्स, ये सब इसलिए है क्योंकि ये लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है। देश में क्या हो रहा है, विदेशों में क्या कुछ हो रहा है, क्या कुछ आपसे जुड़ी खबर है, ये सही तरीके से आप तक पहुंचाने के लिए पत्रकारिता की जाती है। लेकिन शायद आज के टाइम पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पत्रकारिता को गलत तरीके से आगे बढ़ा रहे हैं और इस मुद्दे को हम बहुत पहले से ही उठाते हुए आए हैं। जी हाँ, क्योंकि देश में अगर देखा जाए तो कुछ ऐसे लोग हैं, कुछ ऐसे यूट्यूब चैनल्स हैं, कुछ ऐसे पत्रकार हैं जो नामी पत्रकार हैं। बहुत सारे लोग आप में से उन्हें जानते होंगे। हो सकता है कि मेरी बातें उन लोगों को जो ऐसे पत्रकारों को समर्थन करते हैं उन्हें बुरी भी लगे, लेकिन आईना दिखाना बेहद जरूरी है। आज देखा जाए तो NewsClick के दफ्तर और उसमें काम करने वाले पत्रकारों के यहाँ पर लगातार छापेमारी की जा रही है। दिल्ली पुलिस की SpecialCell ने मंगलवार को ऑनलाइन पोर्टल NewsClick के दफ्तर और उसके काम करने वाले पत्रकारों के घरों पर छापेमारी है। ये छापेमारी दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद, गुरुग्राम, मुंबई के ठिकानों पर हुई है और एक दो नहीं करीब 100 ठिकाने हैं और SpecialCell के करीब 500 पुलिसकर्मी इस रेड में शामिल हैं। कुछ पत्रकारों को हिरासत में लिया गया है, चाहे वो उर्मीश हो, चाहे वो सत्यम तिवारी हो, चाहे वो बात की जाए और पत्रकारों के, ऐसे बहुत सारे नाम हैं जो आगे मैं आपको गिनाऊंगी। इन पर कार्रवाई जो है वो UAPA के तहत की गई है। दरअसल NewsClick के खिलाफ जो कार्रवाई है वो 17 अगस्त को दर्ज की गई थी शिकायत, इस पर ही ये कार्रवाई की जा रही है। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर UAPA के सेशन 16, आतंकवादी अधिनियम सेशन यानी कि आतंकवादी गतिविधियों के लिए धन जुटाना सेक्शन 18, साजिश रचना सेक्शन 22 सी, कंपनियों द्वारा अपराध के तहत मामला दर्ज किया गया है, जो आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किन किन धाराओं में मुकदमे दर्ज हुए हैं। प्रवर्तन निदेशालय ने पहले फंडिंग के स्रोतों की जांच करते हुए फर्म के परिसर पर छापेमारी की, इसके बाद इनपुट जुटाने के आधार पर SpecialCell ने नया मामला दर्ज किया। ये जो मामला है दरअसल UAPA आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए दो समूहों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देने वाले और आईपीसी की धारा 120 बी आपराधिक साजिश के तहत दर्ज की गई है। मैंने पहले आपको पत्रकारों के नाम गिनाए, उर्मिलेश, सत्यम तिवारी, इनको हिरासत में लिया गया है। इसके अलावा देखा जाए तो अभिसार शर्मा और जो NewsClick के संस्थापक है, प्रधान संपादक प्रबीर पुरकायस्थ को SpecialCell के दफ्तर लाया गया है।
तमाम पत्रकारों के फोन, लैपटॉप और जो भी गैजेट्स हैं उन्हें जब्त कर लिया गया है, छानबीन की जा रही है। इससे पहले जैसे ही उन्हें बुलाया गया उससे पहले एक ट्वीट भी सामने आया था। अभिषेक शर्मा ने ट्वीट किया था कि दिल्ली पुलिस की SpecialCell हमसे लगातार पूछताछ कर रही है। देखिए, ये वो लोग हैं जो एक तरीके से देश विरोधी जो खबरें हैं वो चला रहे थे। सरकार को लगातार गलत तरीके से जो काम कर रही है, गलत तरीके से दिखाने की कोशिश हो रही थी कि सरकार ने कुछ अच्छा नहीं किया है, सरकार ने सिर्फ गलत किया है। देखिए, यहाँ पर अगर UAPA के तहत कार्रवाई की जा रही है जिसमें चीन का नाम सामने आ रहा है कि चीन ने फंडिंग दी थी, इस फंडिंग के आधार पर ये जो पत्रकार हैं वो लगातार खबरें चला रहे थे। अब ऐसे में सवाल ये है कि क्या इन पत्रकारों को, क्योंकि पहले भी हमने देखा बहुत सारे ऐसे पत्रकार हैं जो सरकार के विरोध में खबरें चलाते हैं या बातचीत करते हैं। अब ये कहते हैं कि सरकार सिर्फ डंडा मार रही है। अगर 2014 के बाद से हम देखें तो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, मेडिकल हो या फिर शिक्षा की हम बात कर लें, इन पर काफ़ी ज़्यादा काम हुआ है जो शायद इन लोगों ने नहीं देखा। और सिर्फ मोदी सरकार की यहाँ पर ये कहीं ना कहीं उसे नीचा दिखाने की कोशिश करते हुए नजर आए कि मोदी सरकार कुछ काम नहीं कर रही है, देश तोड़ने, हिंदू मुस्लिम करवाने की कोशिश कर रही है। एक बहुत बड़ा तबका है जो ऐसे पत्रकारों को लगातार सपोर्ट करता है। सोशल मीडिया पर भी आप देख सकते हैं। हमारा मकसद सिर्फ आपको सटीक खबर देना है। ना तो हम ये कह रहे हैं कि ये जो गिरफ्तारियां हुई हैं वो सही है, ना हम ये कह रहे हैं कि ये जो चीज़ें जिनको बढ़ावा दिया जा रहा है ये गलत है। देखिए, अगर देश का नाम सामने आ रहा है या देश के नाम में, देश के गौरव में ज़रा सी भी कहीं भी कोई भी इसे खराब करने की कोशिश करता है तो हमारा पूरा का पूरा फर्ज है कि हम ऐसी खबर को आपके सामने दिखाएं और बताएं कि ऐसे भी एक कहीं ना कहीं तबका है जो चल रहा है। देखिए, फंडिंग की बात इसलिए आ रही है क्योंकि ऐसे जो यूट्यूब चैनल्स हैं, ऐसे जो पत्रकार हैं, मिलियंस में इनके फॉलोअर्स हैं, मिलियन में व्यूज़ आते हैं और फेसबुक के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से या यूट्यूब के माध्यम से बहुत सारा पैसा इनके पास आता है, ऐसी जानकारी मिल रही है। अब देखिए, अभिसार शर्मा की हम बात करें तो इनकी भी फैन फॉलोइंग बहुत अच्छी है। इसके अलावा कुछ ऐसे बड़े भी पत्रकार हैं जो कभी चैनल से जुड़े थे लेकिन आज चैनल में नहीं है, लेकिन अपने अपने यूट्यूब पोर्टल चला रहे हैं। ये सिर्फ मोदी विरोधी नीतियों को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और इससे कहीं ना कहीं देश में सांप्रदायिकता बढ़ सकती है, हिंदू मुसलमान हो सकता है और जो सही जानकारी है, जो सरकार जो अच्छा काम कर रही है वो पीछे छिप सकता है। तो इस पर हमें ध्यान देने की ज़रूरत है, इस पर बात करने की ज़रूरत है। बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिन्हें मेरी बातें नहीं अच्छी लगी होंगी, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जो इस बात को समझेंगे कि आखिर देश में हो क्या रहा है। एक तरफ ये कहा जाता है कि पत्रकारिता जो है वो पूरी तरीके से सरकार के साथ साथ चल रही है, सरकार की हर पॉजिटिव चीज़ को दिखा रही है। एक तरफ हम देख रहे हैं कि पत्रकारिता बिल्कुल नेगेटिव चल रही है, जो सरकार को सिर्फ नीचा दिखाने की कोशिश कर रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? लोकतंत्र का चौथा स्तंभ पत्रकारिता है, उस पर ही प्रश्न चिन्ह अगर खड़ा हो रहा है तो वाकई हम किस तरफ बढ़ रहे हैं ये हमें सोचना होगा, समझना होगा। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। और क्योंकि अभी जो हम देख रहे हैं तो अभी अपडेट के हिसाब से इनके ठिकानों पर छापेमारी की जा रही है। क्या कुछ है वो तो निकलकर सामने आ ही जाएगा, लेकिन इस पर राजनीति भी बखूबी हो रही है। अब कांग्रेस ये कह रही है कि जानबूझकर ऐसी आवाज़ दबाने की कोशिश सरकार कर रही है, सरकार जो है वो तानाशाही रवैया अपना रही है। लेकिन अगर फंडिंग आ रही है चीन से तो चीन हमारा दुश्मन है। अगर चीन से फंडिंग आ रही है और चीन ये खुश होता है कि हमारे देश में कुछ भी दंगे हो, फसाद हो या धार्मिक उन्माद फैलाया जाए, तो ये सरासर गलत है, देश ये बर्दाश्त नहीं करेगा। ऐसे लोगों पर कार्रवाई होनी ज़रूरी है। कमेंट ज़रूर करें, वीडियो अगर अच्छा लगा तो शेयर ज़रूर करें और News World India ऐप ज़रूर डाउनलोड करें।